Hi viewers, welcome to my channel health tricks and tips. वैसे तो गर्भावस्था के दौरान सीजनल फूड खाना अच्छा माना जाता है और इससे कोई नुकसान नहीं होता है, बट जब बात आती है आम की तो हमारे दिमाग में कई तरीके के सवाल आते हैं कि क्या ये फल सेफ है भी या नहीं, क्योंकि आजकल ज्यादातर आम जो है फार्म्स की बजाय मशीनों और केमिकल्स द्वारा पकाया जाता है। तो दोस्तों, गर्भावस्था के दौरान इस फल का सेवन करना सही है या गलत, सबसे पहले मैं आपको जानकारी दे देती हूँ कि आम में एक प्रॉपर्टी होती है कि इसमें हाई लेवल का शुगर होता है और इसीलिए ये नेचुरल रूप से मीठे होते हैं। तो जिन महिलाओं को जेस्टेशनल डायबिटीज हो जाती है, यानी कि गर्भावस्था के दौरान डायबिटीज हो जाती है, तो उन लोगों को आम न खाने की सलाह दी जाती है। इसके साथ ही आपको बता दूं कि आम में कैलोरी भी बहुत अधिक होती है, इसलिए आपको थर्ड ट्राइमेस्टर यानी कि जो आपका तीसरा तिमाही होता है, जब आपको नौवें महीने में सबसे अधिक कैलोरी की जरूरत होती है, तब इन्हें अच्छे नाश्ते के तौर पर खा सकती हैं, मगर इन्हें कम मात्रा में खाएं और संयम से ही खाएं। इसके साथ ही आपको बता देती हूँ कि आम में iron, vitamin C, vitamin A, vitamin B six, potassium और फॉलिक एसिड भरपूर रूप से होता है और ये सभी गर्भावस्था के लिए महत्वपूर्ण पोषक तत्व होते हैं। आम में फाइबर भी प्रचुर मात्रा में होता है जो कब्ज की रोकथाम में मदद कर सकता है। ये ऊर्जा और एंटीऑक्सीडेंट के भी अच्छे स्रोत होते हैं, क्योंकि इसमें फाइबर अच्छी मात्रा में पाया जाता है तो ये आपके पाचन तंत्र को ठीक रखने के साथ साथ पाचन तंत्र को एनर्जी भी प्रदान करता है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि आम में आयरन अच्छी मात्रा में पाया जाता है, तो नियमित और पर्याप्त रूप से आम का सेवन करने से शरीर में खून की कमी नहीं होती है। तो गर्भावस्था के दौरान आम का सेवन करने से वैसे फायदे तो होते हैं, पर एक बार आप अपने डॉक्टर की सलाह जरूर लें अगर आप आम का सेवन करना चाहती हैं, क्योंकि हो सकता है कि अगर आप आम का सेवन करें और आपको पहले से ही एलर्जी हो तो ये गर्भावस्था के दौरान आपके शरीर के अंदर और भी अधिक गर्मी पैदा कर सकता है। और क्योंकि आप गर्भवती हैं और आपके शरीर के अंदर ज्यादा गर्मी का होना बहुत ही घातक हो सकता है और साथ में मिसकैरेज के चांसेस भी बढ़ सकते हैं, तो इसलिए बिना डॉक्टर के परामर्श के आप आम का सेवन ना ही करें तो बेहतर है। और अगर आपको डॉक्टर सलाह देती है कि आम का सेवन करें तो साथ में ये पूछ लीजिए कि कितनी मात्रा में और किस किस दिन आप आम का सेवन कर सकती हैं। इसके साथ ही मैं आपको जरूरी सूचना दे देती हूँ कि बाजार में आम खरीदते समय उन्हें सावधानी से चुनें। सुनिश्चित करें कि आप रसायन से पके हुए आमों को ना खरीदें। आम के सीजन में ही आम खरीदें ताकि उन्हें कृत्रिम रूप से पकाए जाने की संभावना कम हो, क्योंकि कृत्रिम रूप से पकाए गए आमों में कैल्शियम कार्बाइड में आर्सेनिक और फास्फोरस के अवशेष होते हैं। इससे पके आम आपके और आपके गर्भ में पल रहे शिशु दोनों के लिए जहरीले हो सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो गर्भावस्था के दौरान आम का सेवन करने के विषय में। कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। मेरी वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching my video. मिलते हैं इसी तरह के नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay happy, stay healthy.